प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आज एक और वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखानी थी, लेकिन हालात के आगे मजबूर होकर उन्हें पहुंचना पड़ा ओडिशा, जहां एक भीषण रेल दुर्घटना कल हुई है। कल जब शाम को हम न्यूज़ पॉइंट कर रहे थे उसी समय आपने breaking news देखा था, जिसमें अब तक लगभग 300 लोगों के मारे जाने की खबर है और लगभग 900 से ज़्यादा कहें तो वो घायल हो गए हैं, 900 से ज़्यादा लोग घायल हैं। इस रेल दुर्घटना ने बुलेट ट्रेन और ट्रेन पर कवच से दुर्घटनाओं को रोकने का ख्वाब दिखाने वाली सरकार की असलियत खोलकर रख दी है। इतनी भीषण दुर्घटना क्यों हुई? क्या सरकार कभी इसकी निष्पक्ष जांच करवाएगी और दोषियों को सजा दिलवाएगी? ये सारे सवाल अब उसी तरह अधर में लटक लटके रह जाएंगे जैसे ये सवाल कि क्या बृजभूषण शरण सिंह को बीजेपी राज में कभी गिरफ्तार किया जाएगा। अब तो बृजभूषण के खिलाफ गवाह भी सामने आ रहे हैं और एफआईआर हुए महीने भर से ऊपर हो चुका है, लेकिन मोदी सरकार कार्रवाई के लिए न जाने किस बात का इंतजार कर रही है। वैसे किसानों ने तो अल्टीमेटम दे दिया है कि 9 जून तक कार्रवाई हो जाए और इस बीच 5 तारीख को अयोध्या में यानी परसों अयोध्या में होने वाली रैली भी रद्द करा दी गई है। क्या ये सब भी हालात के दबाव में आकर हो रहा है? क्योंकि हालात तो इस समय बीजेपी के खिलाफ बन रहे हैं। जब राहुल गांधी अमेरिका में कहते हैं कि देश में लोकतंत्र को, संवैधानिक संस्थाओं को और मीडिया को कमजोर किया जा रहा है, राहुल गांधी जब कहते हैं कि देश में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, तो बीजेपी के नेता उन्हें देश विरोधी कहते हैं, उन पर देश को बदनाम करने का आरोप लगाते हैं। लेकिन इन आरोपों से सच्चाई बदल नहीं जाएगी। आम जनता के लिए मुसीबतों का दौर खत्म ही नहीं हो रहा है। आप सब देख रहे हैं, दिल्ली से लेकर ओडिशा तक और मणिपुर तक तबाही का मंजर है। अच्छे दिनों का वादा करते हुए लोगों को ऐसे मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया गया है जहां से अच्छे दिन बहुत दूर नजर आते हैं। अभी तो जनता चारों तरफ से बुरी तरह घिरी हुई है और बुरी खबरों से कहें तो घिरी हुई है। राहुल गांधी इन बुरी खबरों पर खुलकर बोल रहे हैं और वहां बोल रहे हैं अमेरिका में चुकी हैं तो यहां पे हंगामा मच रहा है। लेकिन यहाँ जो कल रात को हुआ है, जो दुर्घटना रात को हुई है रेल, और जो तस्वीर आप देख रहे हैं, यहाँ आज पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ओडिशा के balasore में पहुंचकर क्या कुछ कहा, जरा सुन लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। क्या कुछ कह रहे हैं राहुल गांधी वो ये भी सुनेंगे और चर्चा को आगे बढ़ाएंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि देश में बिगड़ते हालात का आखिर जिम्मेदार कौन है। चलिए पहले लेकिन राहुल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुनते हैं।
कि हम इन घटनाओं से भी बहुत कुछ सीखेंगे और अपनी व्यवस्थाओं को भी और जितना नागरिकों की रक्षा को प्राथमिकता देते हुए आगे बढ़ाएंगे। दुख की घड़ी है, हम सब प्रार्थना करें।
तो प्रधानमंत्री के से सिर पे पसीने साफ दिखाई दे रहे हैं, अभी आप देख रहे होंगे। खैर, ये गर्मी का पसीना है या जो हालात बिगड़ रहे हैं उसकी परेशानी है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन ये जो बात रख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ये सीधे उड़ीसा के balasore में, जहां ये घटना घटी है, जहां रेल accident एक नहीं तीन तीन, एक पटरी से उतरती है, जाकर टकरा जाती है वो आ, मालगाड़ी से, और फिर अभी ये दोनों टकराए ही थे कि तीसरी गाड़ी आकर के वो भी टकरा जाती है। और इसके बाद जो कुछ हुआ वो आप सबने देखा। 2012 में जब मनमोहन सिंह की सरकार थी तब सुरक्षा कवच की बात चली थी और वो प्रोजेक्ट आगे बढ़ रहा था। जब मोदी सरकार आई, मोदी जी की सरकार आई, तो फिर रेलवे बजट को का विलय कर दिया गया आम बजट में। आपको याद होगा कि रेल बजट पहले अलग से होता था, लेकिन रेल बजट को और रेल मंत्री एक अलग, ये मंत्रालय अपने आप में एक मजबूत मंत्रालय कहलाता था। लेकिन अब ये मंत्रालय कहाँ है, ये बजट कहाँ है, इसको अगर आप, आपको देखना हो तो आपको जा कर के आम बजट में घुसना होगा और रेल बजट उसमें क्या है वो देखना होगा। आ, बहुत बड़ी बड़ी बातें होती रही हैं और ख़ासकर बुलेट ट्रेन की बात तो खूब हुई। रोज़ हरी झंडी दिखाने की, आ, की, की तस्वीरें हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की खूब देखते हैं, लेकिन आज जो इनके सिर पे पसीने हैं वो उन पसीनों की हकीकत समझने की हम कोशिश करेंगे जो आप देख रहे थे अभी, और अभी भी आपको अगर स्क्रीन पे आप देख रहे हो तो साफ दिखाई दे रहा है। ये गर्मी भी काफ़ी है वहाँ पे, लेकिन गर्मी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो लिबास पहने हुए हैं, इस लिबास को लेकर के भी खूब चर्चा हो रही है। खैर, लेकिन दूसरी तरफ इस पूरे मसले पे कांग्रेस के प्रेसिडेंट ने अपने लोगों को कहा है कि आप जाइए और जाकर के यहाँ जो भी मदद हो सकती है कीजिए। कांग्रेस के प्रेसिडेंट यानी मल्लिकार्जुन खड़गे, उन्होंने इस मसले पर यानी जो कुछ हुआ odisha में जो दुर्घटना हुई है उस पर क्या कुछ कहा है उसको भी सुन लेते हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे को सुनते हैं। Rahul Gandhi देश में जो कुछ हो रहा है उस पर भी कल विचार रख रहे थे वाशिंगटन डीसी में और प्रेस क्लब में, ऐतिहासिक प्रेस क्लब जहां चर्चा उन्होंने अपनी रखी थी और जिस पर कल शाम हम लोगों ने चर्चा की थी, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले सुनते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे क्या कुछ कह रहे हैं।
इस भयानक घटना में हम सभी को एक बहुत बड़ा दुख पहुँचा है, ठेस लगी है। सैकड़ों लोग इस एक्सीडेंट में मरे हैं और सैकड़ों लोग इंजर्ड हुए हैं। ये सब देखकर मुझे गहरा दुख पहुँचा है। और कल मैं जब ये न्यूज़ पढ़ा टीवी में तो इमीडिएटली मैं अपने पार्टी के जो उड़ीसा के अध्यक्ष हैं, सीएलपी लीडर और वहाँ के जो एमएलएज हैं, उसी के साथ जो इंचार्ज हमारे पार्टी के सेक्रेटरी है चलो कुमार।
तो सुन रहे थे आप यहाँ मल्लिकार्जुन खड़गे को। और मल्लिकार्जुन खड़गे भी ओडिशा में जो घटना घटी है, दुर्घटना है हुई है, उस पर चर्चा कर रहे थे और उस पर अपनी बात रख रहे हैं। लंबी बातचीत इनकी है, लेकिन एक छोटा सा अंश, ऐसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयानों का भी एक छोटा सा अंश आपके सामने हम रख रहे थे। और ये ओडिशा की बात, ओडिशा की घटना आपके सामने, क्योंकि सबसे दुखद घटना है जहां मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है, घायलों की संख्या बढ़ सकती है। अभी बहुत राहत कार्य जो है वो चल रहा है, एनडीआरएफ की टीम लगी हुई है, सब कुछ है, लेकिन कब तक इन दुर्घटनाओं को हिंदुस्तान झेलता रहेगा, ये बड़ा सवाल है। और ऐसे ही ये तो दुर्घटना है, लेकिन कई कई ऐसी घटनाएं लगातार घट रही हैं, उन पर चिंता क्यों नहीं है? उनमें से एक घटना बृजमोहन बृजभूषण शरण सिंह की भी है, जिसको लेकर के पहलवान लड़कियां खासकर, और उसके बाद इंडियन एक्सप्रेस में जो परसों एफआईआर और कल और आज जो दो अलग-अलग जो तस्वीरें सामने आई हैं, एफआईआर की तस्वीरें जो सामने आई हैं फ्रंट पेज पे, उस उसके बाद से जो घटनाक्रम तेज़ी से बदला है वो सब आप सब, सब देख चुके हैं, रख चुके हैं, वो उसको भी हम यहाँ समेटने की कोशिश कर रहे हैं। तीसरी बात जो है, महत्वपूर्ण बात, वो ये है कि राहुल गांधी इस वक्त अमेरिका में हैं और राहुल वहाँ अमेरिका में जो बात कह रहे हैं और यही कह रहे हैं कि देश के हालात बिगड़ गए हैं, देश में न बोलने की आज़ादी है, ना हमारी जो डेमोक्रेटिक जो संस्थाएं हैं हमारी, उनको उतनी छूट है कि वो स्वतंत्र रूप से काम कर पाएँ, मीडिया स्वतंत्र रूप से काम नहीं कर पा रहा है। ये तमाम बातें एक सवाल के जवाब में वो कह रहे थे। आइए उनकी बात भी जरा सुन लेते हैं, राहुल गांधी से पूछे गए सवाल का जवाब। और यहाँ जब वो कह रहे हैं और यहाँ जो हकीकत है, इस हकीकत पर कहीं ना कहीं पर्दा डालने की कोशिश सरकार और सरकार का पिट्ठू मीडिया जो है वो क्यों करता है, ये भी समझेंगे। और क्यों हम यहाँ लिख रहे हैं कि देश में बिगड़ते हालात का जिम्मेदार कौन। आ, अगर एक, एक लाइन में अगर एक शब्द में पूछा जाए तो आप लोग भी तुरंत कह देंगे कि मोदी सरकार।
लेकिन मोदी सरकार कहां-कहां पर्दे डाल रही है, कौन-कौन लोग हैं जो उनकी मदद कर रहे हैं पर्दे डालने में, इसकी भी तहकीकात करेंगे इस कार्यक्रम के जरिए। हमारे साथ बहुत सारे साथी जुड़े हुए हैं। आइए सबसे पहले परिचय करवाता हूं। हमारे साथ वरिष्ठ साथियों का पैनल मौजूद है इस वक्त, उन सब के पास चलते हैं और फिर राहुल गांधी को सुनते हैं। अ, हमारे साथ देखिए इस वक्त पांच वरिष्ठ साथी जुड़े हुए हैं। अ, हमारे साथ श्रवण गर्ग साहब जुड़े हुए हैं। गर्ग साहब आपका स्वागत करता हूं। हमारे साथ सुनील शुक्ला जी जुड़े हुए हैं। हमारे साथ संजय कुमार सिंह जी जुड़े हुए हैं, अमलेंदु उपाध्याय जी और डॉक्टर दीपक पाचपोर जी। आप पांचों का स्वागत करता हूं। और जो बात, जो चर्चा यहाँ हम आगे करने जा रहे हैं उसमें बिगड़ते हालात का जिम्मेदार कौन, लेकिन उससे पहले राहुल गांधी देश के जो, जो संस्थान हैं उसको लेकर के वाशिंगटन डीसी में कल जो बात कह रहे थे, जरा उसको सुन लेते हैं। उस पर एक पूछे गए सवाल पे उसको सुनते हैं और फिर चर्चा आगे बढ़ाते हैं। सुनिए जरा।
For, for such a divisive figure, Modi maintains very high levels, in fact, worldwide high levels of popularity. What, why do you think that's the case? Why, why do so many Indians support the Modi government?
I mean, there is a there is a definite capture of the institutions uh, of the country. There is a definite capture of the press in the country. I'm not convinced that, uh, you know, I don't, I don't believe everything I hear. Um, I walked across India, walked from Kanyakumari to Kashmir, and uh, talked directly to millions of Indian people, millions of Indian people, and they didn't seem very happy to me. Hmm. And they were very clear that uh, there were serious issues with regards to unemployment, there was massive price rise, so there was a there was an angst uh, in the people. Now, and you know, look at the Karnataka election and wait and watch the next uh, three or four state elections. Mm-hmm. That I think is a better indicator of what's going to happen.
तो सीधा आप सुन रहे थे, देख रहे थे। जरा स्क्रीन पे, हमारे स्क्रीन पर ले आइए तमाम हमारे वरिष्ठ साथी जो जुड़े हुए हैं उन सबसे। और अभी आप सुन रहे थे सीधा राहुल गांधी को।